एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं क्विलिंग को, जिसे यहाँ पे बिगनर क्विज कंप्लीट करने की वजह से 500 पॉइंट्स और एक गोल्डन ट्रेजर बॉक्स मिला होता है। ये देख के क्विलिंग सोचता है कि क्विज कंप्लीट करने की वजह से मुझे ये रिवॉर्ड मिला है, इसका मतलब मैंने अपने लव से इसे इन्फ्लुएंस कर दिया है। अब मैं ज़्यादा कुछ नहीं कर सकता, अगर मुझे मेन स्टोरी लाइन में जिंदा रहना है जिसमें मेरी डेथ हो जाती है तो शैनहार की लॉयल्टी काफी ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर है। जिसके बाद ये इसे पूछता है कि मेरी होनहार स्टूडेंट आखिरकार वो कौन था जो कि तुम्हारे इस बिहेवियर के लिए जिम्मेदार था, जिसने तुम्हें अपनी बातों से बहका दिया था। ये इसे बताती है कि मास्टर वो ये क्वीन टेम्पल का शांग चैन था, उसने मेरे और आपके बीच में दरारें पैदा कर दी थी और साथ ही साथ उसने अपनी मीठी बातों से सीनियर सिस्टर को भी बहका लिया है, जिस वजह से आपके स्टूडेंट्स और आपके बीच में दरार पैदा हो गई है। आज जो कुछ भी हुआ उसके लिए शंग चैन जिम्मेदार था, पर मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ मास्टर कि मुझे जो आप सजा देने चाहे वो दे सकते हो, मैं इस चीज के लिए तैयार हूँ, बस मुझे आपसे दूर मत करिए। क्विलिंग इसे कहता है कि अगर ऐसी बात है तो फिर ठीक है, मैं तुम्हें सेकंड चांस देने के लिए तैयार हूँ, पर तुम्हें मेरी मदद करनी पड़ेगी, जिसके बाद मैं तुम्हारी सारी गलतियों को माफ कर दूंगा। ये कहती कि हाँ मास्टर, आप मुझे जैसा चाहे वैसा कमांड दे सकते हो। वहीं पे हमें कैंगमिंग सेक्ट यू लून टेम्पल के यहाँ दिखा जाता है, जहाँ पे हम देखते हैं इस गेम की मेन कैरेक्टर शैन चैन को, जहाँ भी ये कह रहा होता है कि सीनियर सिस्टर तान ताई अब तक जूनियर सिस्टर शनहर क्यों नहीं आई, कहीं ऐसा तो नहीं कि उस डीएमएन को एहसास हो गया कि जूनियर सिस्टर उसे धोखा दे रही है और वो एक्सपोज हो गई हो। ये कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं है, शनहार और मेरे एग्रीमेंट के हिसाब से अगर वो सक्सीड हो या ना हो वो तुरंत ही मुझे वर्ड भेज देगी कि उसने ऐसा किया है कि नहीं, और मेरे हिसाब से अब तक इसलिए न्यूज नहीं आई है क्योंकि उसने अपने प्लान को एग्जीक्यूट कर दिया है। पर शाओ चैन कहता है कि नहीं, मैं और ज्यादा नहीं रुक सकता, मुझे जाके खुद ही यहाँ पे देखना पड़ेगा, यहाँ पे हम बिल्कुल भी मिस्टेक नहीं कर सकते। पर डंटा इसे रोक देती है और कहती है कि मिस्टर लॉर्ड आपको रुक जाना चाहिए, क्योंकि जो ब्लड स्टोरेज रूम है वो खतरनाक चीजों से भरा हुआ है और सिर्फ शनहार ही वहां पे एंटर कर सकती है। अगर आप फोर्सफुली वहां पे गए तो आप अपनी मौत को खुद ही दावत दोगे। तो ये कहता है कि ठीक है, अगर ऐसी बात है तो मैं थोड़ा और इंतजार कर लेता हूँ। उतने में यहाँ पे शनहार आ जाती है, जिसे कि ये कहता है कि जूनियर सिस्टर शनहार तुम्हें कुछ हुआ नहीं, ये काफी अच्छी बात है, मैं तुम्हारे बारे में काफी चिंता कर रहा था। ये फिर इसे हाथ मिलाने के लिए जाता है पर शनहार इसे हाथ नहीं मिलाती, जिससे ये थोड़ा उदास होता है। वो सोचता है कि मैं तुम्हें तीन साल से मदद कर रहा था और तुम मुझसे हाथ भी नहीं मिलाना चाहती हो। तब यहाँ पे टैंटा इसे कहती कि जूनियर सिस्टर क्या तुम सक्सीड हो चुकी हो, तुमने मुझे संदेशा क्यों नहीं भेजा। ये इसे कहती है कि मैं सक्सीड हो चुकी हूँ, जो सुन के यहाँ पे ये काफी ज्यादा खुश होता है। ये सोचता है कि करीब दस साल से मैं डेमोनिक सेक्ट में अंडर कवर था और फाइनली उस खतरनाक मॉन्स्टर को मैंने एलिमिनेट कर दिया। अब पूरे कॉन्टिनेंट में मेरा नाम जाना जाएगा, अब मेरा भविष्य पूरी तरह सिक्योर है। शनहार फिर इन्हें कहती है कि वो डीमन काफी ज्यादा एरोगेंट था, उसे लगा था कि वो मुझे कंट्रोल कर रहा था, इसी वजह से उसने बिना किसी सोच के वो पिल को खा लिया।
उस समय उसके इमोशन काफी ज्यादा फ्लक्चुएट कर रहे थे और मैं काफी ज्यादा डरी हुई थी कि गलती से मैं कहीं एक्सपोज ना कर दूं, इसी वजह से मैंने आपको कोई भी संदेशा नहीं भेजा। ये कह रहे थे कि घबराओ मत, वो पिल जरूर उसके ऊपर असर दिखाएगा क्योंकि वो पॉइजन पिल मेरे मास्टर खुद ब्लैक मार्केट से लाए थे। अगर हम सात दिन का इंतजार करें जिसमें वो पॉइजन अपने पीक तक पहुंच जाए तो चाहे वो कितना भी ताकतवर हो वो जरूर से मारा जाएगा, उसी के साथ उसकी सोल भी डिस्ट्रॉय हो जाएगी। उतने में टेंटेन इसे कहती है कि हम सात दिन तक तो वेट कर सकते हैं, पर मेरे मन में एक डाउट है जो मैं क्लियर करना चाहती हूँ। मेरे मास्टर ने काफी बुरे बुरे काम किए जिनके लिए उन्हें माफ नहीं किया जा सकता, पर मुझे नहीं लगता कि ब्रदर शाओचैन का उन्होंने कुछ भी बिगाड़ा है। तो आखिरकार तुम इतने ज्यादा कॉपरेट क्यों है हमारे साथ, तुमने हमें इतनी खतरनाक पॉइजन भी दिया। तो शहनार कहती कि हाँ तुम इसमें काफी ज्यादा इंटरेस्टेड हो। ये कहता है कि नेचुरली मैं इसमें इंटरेस्टेड हूँ क्योंकि मैं नहीं देख सकता कि वो घटिया सा डीमन तुम दोनों को बुली करे। मैं काफी समय से ये देख रहा था और मैं तुम दोनों को रेस्क्यू करने का सोच रहा था, इसी वजह से मैंने ये सब किया। क्या तुम दोनों को समझ नहीं आ रहा कि मैं तुम्हारे बारे में कितना ज्यादा चिंता करता हूँ? शहनार से पूछते इसका मतलब ये सारी चीजें तुमने सिर्फ हम दोनों के लिए की। ये कहता है कि नहीं ये तुमने क्यों सोचा, ऐसा कुछ भी नहीं है। इसका ये जवाब सुन के टेन टेन को थोड़ा इसके ऊपर शक हो जाता है और वो इसे कहती कि चलो छोड़ो, हम करीब सात दिन के बाद दोबारा से यहाँ पे मिलेंगे और मेरे हिसाब से शाओचैन तुम लेट भी हो रहे होंगे क्योंकि ये हुई टेम्पल की इवनिंग लेसन तुम मिस नहीं करना चाहोगे। ये कहता है कि हाँ मैं लेट हूँ। इसके बाद ये फिर यहाँ से चला जाता है। तभी यहाँ पे टेंटा इसे कहती कि शहनार मुझे सच बताना, मास्टर के मरने पे तुम काफी ज्यादा दुखी होना। ये कहती कि सीनियर सिस्टर क्या आपने कभी ये सोचा है कि मास्टर ओरिजिनली जैसे दिखते हैं वैसे बिल्कुल भी ना हो? वो बेशक हमारे ऊपर सख्ती दिखाती हो पर वो कभी भी हमें हार्म ना पहुंचाना चाहती हो। टैंटा इसे कहती कि शहनार ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, जो एविडेंस शाओ चैन ने हमें दिखाया है वो काफी है कि बेक्विलिंग सिर्फ हमें एक मटेरियल की तरह देखता है, वो हमें एक human puppet की तरह देखता है। उसके सारी चीजों को तो हम माफ कर सकते हैं पर ये चीज हम बिल्कुल भी माफ नहीं कर सकते क्योंकि हम उसे काफी पसंद किया करते थे। वहीं पे हम देखते हैं Bai Qingling को जो कि सोच रहा होता है कि शहनार की वजह से मुझे इतना टाइम मिल गया कि मैं आगे के प्लान को एग्जीक्यूट कर सकता हूँ। शाओ चैन और मेरे सेकंड डिसिप्लिन को बिल्कुल भी पता नहीं होगा और वो कभी भी डिस्कवर नहीं कर सकते कि शहनार मेरे साइड आ चुकी है। पर सबसे पहले ये देखते हैं कि आखिरकार सिस्टम ने मुझे क्या रिवॉर्ड दिया है। ये फिर अपने सिस्टम के ट्रेजर बॉक्स को ओपन कर देता है। इसे यहाँ पे मिलता है एडजस्टेबल डिवाइन रॉड और साथ ही साथ bedroom sutra art of shaft और उसी के साथ demon lord cultivation stage reverse experience card. इन्हें देख के Bai Qingling सोचता है कि आखिरकार ये सब क्या है, ये डेमोनिक कल्टीवेशन के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है, ये ह्यूमन कल्टीवेशन है। पर मुझे अच्छे से पता है मुझे क्या चुनना है। ये चुनता है एक्सपीरियंस कार्ड को, जिसकी मदद से ये अपने कल्टीवेशन लेवल को वहां तक पहुंचा सकता है जहां पे ये पहले था। इसका मतलब Bai Qingling जब अपने इमोर्टलाइजेशन स्टेज पे था ये उस लेवल तक तुरंत ही पहुंच सकता है इसका यूज करके।
क्विलिंग फिर सोचता है कि अगर प्लान के हिसाब से चले तो शनहार ने सभी को यहाँ पे झूठ बोल दिया होगा कि उसने मुझे पॉइजन पिला दिया है। और यहाँ पे सात दिन के बाद वो लोग स्टोरेज रूम में एंटर करेंगे, जहाँ पे मैं जब धीरे धीरे मर रहा हूँ जितने भी रिस्ट्रिक्शन होंगे वो ब्लड स्टोरेज रूम के टूट जाएंगे। और आखिर में जो मेन कैरेक्टर शाओ चैन है, जो कि अंडर कवर था डेमोनिक सेक्ट में, वो अपनी तलवार का यूज करके मुझे मार गिराएगा। मेरे पास करीब सात दिन है सारी प्रिपरेशन करने के लिए। ये फिर कहता है कि मैं हूँ Demon Lord बेक्विलिंग, मैं हेवन के फेथ को चेंज करने के लिए आया हूँ, मैं अपने फेथ को चेंज करने के लिए आया हूँ, मैं इस दुनिया पर राज करूंगा। और ये कहते ही इसके सामने रेक्टेंगुलर शेप का एक बॉक्स अपीयर हो जाता है। दरअसल बेकविलिंग ने पिछली लाइफ में अपनी कल्टीवेशन के कोर और पांच अलग ऑर्गन्स को दूसरे ऑब्जेक्ट्स के साथ रिप्लेस कर दिया था, तो बेशक वो बैटल में हार जाए, जब तक उसकी सोल सही सलामत उस जगह से निकल जाए तो इस चीजों का यूज करके वो अपनी बॉडी को दोबारा से परफेक्टली बना सकता है। और जब उसे पता ही है कि भविष्य में क्या ही होने वाला है तो इस चीज को छुपाने से कोई फायदा नहीं है। तो बेटर यही रहेगा कि अपने ऑर्गन्स को और अपने कल्टीवेशन कोर को दोबारा से वापस ले ले और अपने आप को पहले जैसा बना ले। ये फिर यहाँ पे अपनी ताकत का यूज करके अपने कल्टीवेशन कोर को उसकी जगह पे वापस भेज देता है, जिस वजह से ये काफी ताकतवर बन जाता है। ये फिर कहता है कि यही कल्टीवेशन कोर सोर्स है बेक्विलिंग फाउंडेशन का। मेरी जितनी भी इंजरीज थी वो डायरेक्टली हील होगी और मेरी ताकत वापस आ चुकी है। मैं अभी बिल्डिंग स्टेज में हूँ और मेरी ताकत का कोई मुकाबला नहीं कर सकता। ये काफी एक्सीलेंट है, यही ताकत फाइनल बॉस की होनी चाहिए। तभी इसे शहनहार एक मैसेज देती है और वो उसे बताती है कि मास्टर शहनहार ने अपने मिशन को कंप्लीट करके वापस आ चुकी है और शहनहार एक गिफ्ट आपको देना चाहती है। ये सोचते है कि आखिरकार ये लड़की अब मुझे क्या देना चाहती है। शहनहार फिर से बताती है कि मास्टर जब उस विलन शनचैन को पता चला कि आपने इस पॉइजन पिल को खा लिया है, वो इस चीज से काफी खुश हुआ। सेकंड सीनियर सिस्टर वैसे तो नॉर्मल बिहेव कर रही है, पर उनके बिहेवियर से मुझे लगता है कि वो मेरे ऊपर सस्पिशियस है। ये कहता है कि और तुम क्या कहना चाहती हो। ये इसे कहती है कि उसने कहा कि जो पॉइजन का इफेक्ट है वो करीब सात दिन के बाद होने लग जाएगा और इस पॉइजन पिल को खाने के बाद आपको कोई भी नहीं बचा सकता। उसने कहा कि सारे डिसिप्लिन सात दिन के बाद यहाँ पे वापस आएंगे ताकि वो देख सके कि आप मरे हो कि नहीं, और वो सारा ब्लेम यहाँ पे शिंगलान के ऊपर डाल देंगे। पर उसी के साथ मैं आपके लिए एक और चीज लाई हूँ मास्टर, ये असली nine transformation soul refining pill है। ये देख के बेक्विलिंग काफी शॉक होता है क्योंकि nine transformation soul refining pill जो है वो सिर्फ गेम की गैलरी में ही एग्जिस्ट करती है, जिसे सिर्फ प्लेयर ही ऑब्टेन कर सकते हैं। आखिरकार शैनहार ने इसे कैसे ऑब्टेन किया? पर अगर ये इस पिल को खा ले तो ये बहुत ही जल्दी अपने लेवल को बढ़ा सकता है। क्विलिंग फिर शांत होकर कहता है कि तुमने काफी अच्छा किया। ये इसे कहती कि मास्टर अगर इस चीज से सेटिस्फाई है तो क्या मैं आपसे एक चीज की रिक्वेस्ट कर सकती हूँ, क्या मुझे आप कोई रिवॉर्ड दे सकती हो? ये कहते हैं कि तुम्हें किस तरह के रिवॉर्ड चाहिए। ये इसे कहते हैं कि अगर मास्टर मुझे माफ कर दे तो वही काफी रहेगा।
पर उसी के साथ अगर मास्टर मुझे कहीं छुए तो वो भी मुझे अच्छा लगेगा। ये सोचता है कि आखिरकार शहनहार क्या करने की कोशिश कर रही है। ये फिर से कहता है कि आखिरकार तुम्हारी इतनी हिम्मत कैसी हुई कि तुम मेरे इतने पास आ गई। अगर मैं तुम्हारे सर को छूं मेरे सबसे उतना रिवॉर्ड के तौर पर काफी रहेगा। ये कहती है कि मैं खुश तो हूँ पर मैं थोड़ी एरोगेंट भी हूँ, इसी वजह से मैं चाहती हूँ कि आप मुझे कहीं और छुए रिवॉर्ड के तौर पर। और ये होती है इसके बलून्स। तभी बेक्विलिंग का सिस्टम इसे बताता है कि होस्ट ने सक्सेसफुली यहाँ पे Great Love को स्प्रेड किया, इसी वजह से उसे यहाँ पे 500 पॉइंट्स मिलते हैं। वहीं पे हमें इन गुई टेम्पल बेडरूम के यहाँ दिखाया जाता है, जहाँ पे हम देखते हैं शाओचैन को, जो कि अपने मास्टर को ग्रीट कर रहा होता है। इसकी मास्टर का नाम हुआ योरोंग होता है। वो इसे कहती कि शाओचैन, मैंने सुना है कि Bai Qingling की जितनी भी मैजिकल पावर थी वो अब खत्म हो चुकी है और साथ ही साथ किसी ने उसे पॉइजन दे दिया है और उसकी लाइफ अब थ्रेड से लटकी हुई है। ये कहते कि हाँ आपने बिल्कुल सही कहा, Bai Qingling की थर्ड स्टूडेंट शनहार से मेरे काफी अच्छे रिलेशनशिप है और उसने मुझे ये इन्फॉर्मेशन दी है। अगर ऐसी ही रहा तो आप ब्लड स्टोरेज रूम में जाके Bai Qingling को मार के अगला सेक्ट की लीडर बन सकती हो। ये इसे चाटा मारते हुए कहती है कि तुम्हें पता अभी है कि पास्ट में Bai Qingling जो है वो डायरेक्ट डिसिप्लिन रह चुका है अल्केमी ग्रैंड मास्टर शन याओशी का। उसकी एल्केमी स्किल्स जो है वो उसके मास्टर से भी बेहतर है। तो तुम्हें क्या लगता है कि किस तरह का पॉइजन उसे हार्म पहुंचा सकता है? ये इसे कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है मास्टर, पर ये इसके सवाल का जवाब नहीं दे पाता क्योंकि इसे घूर रही होती है। ये फिर इसे कहता है कि लगता है मैं गलत था मास्टर, जितनी भी इन्फॉर्मेशन मुझे दी गई थी वो बिल्कुल गलत थी, ये बस लोगों को ललचाने के लिए था। शाओचैन फिर यहाँ से चले जाता हुआ। फिर यहाँ पे कहती है कि सीनियर ब्रदर तुम सचमुच काफी ज्यादा अच्छे इंसान हो, तुमने उस समय मेरी लाइफ बख्श दी, तुमने सभी सेक्ट के लोगों को मार दिया, तुम्हें क्या लगा मैं तुमसे कभी भी रिवेंज नहीं लूंगी, मैं तुमसे शुरू से ही नफरत किया करती थी, अब मैं तुमसे रिवेंज लेने वाली हूँ। तुम्हारी लाइफ जल्दी ही हुआ योरोंग खत्म करने वाली है, वो भी अपने हाथों से। और यहाँ से कहानी वो टू बी कंटिन्यू जाती है। अगर आप तक देख रहे हो तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और comment करना मत भूलना। ये इसके दो चैप्टर थे जो कि काफी दिनों के बाद आए हैं। मुझे पता है गाइस आप काफी सारे इंतजार कर रहे हो कि मैं लॉन्ग वीडियो लाऊं और मैं भी ऐसे ही करने वाला हूँ। और हाँ एक और चीज का मैं रिप्लाई देना चाहता हूँ, आप में से कुछ लोग ये कहते हो कि भाई आप कॉपी कर रहे हो दूसरों को कंटेंट। भाई कैसे कॉपी कर रहा हूँ मुझे ये बताना, दूसरे की वीडियो उठा रहा हूँ मैं, भाई दूसरे की वीडियो जो एड्रेस बंदे ने कर रखी है उसकी वॉइस ओवर मैं अपने चैनल पर डाल रहा हूँ। भाई मैं बहुत सालों से वीडियो एक्सप्लेन कर रहा हूँ और तुम मुझे ये कह रहे हो भाई दूसरे की कॉपी कर रहे हो। ये जो कॉमिक्स होती है ना ये चाइना की होती है जिसे यहाँ लोग ट्रांसलेट करके डालते हैं और वही हमें एक्सप्लेन करते हैं भाई हिंदी में। अगर कोई प्रॉब्लम है तो भाई थोड़ा गूगल में देख लेना कि क्या है क्या हिसाब है, नहीं है समझ नहीं आ रहा तो भाई मत देखो, सीधी बात है, बकवास comment करने की कोई जरूरत नहीं है। जाते हुए सिर्फ इतना ही कहूंगा, thanks for watching guys, next video मिलता है, होपफुली आप सब बढ़िया होंगे। जिन्हें पता है वो समझ चुके होंगे मैं क्या बोलना चाहता हूँ, जिन्हें नहीं पता आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि भाई आप ये सारे फालतू के comment नहीं लिखते हो। Thanks for watching guys.